Supreme court ने दिल्ली सरकार को केंद्र के सामने ज्यादा ताकत दे दी है। केजरीवाल की एक बड़ी जीत के रूप में इसको देखा जा रहा है, लेकिन आखिर ये फैसला है क्या? Supreme court को इसमें क्यों इंटरफेयर करना पड़ा? दिल्ली और केंद्र सरकारें क्यों आपस में बहुत सालों से इसको लेकर एक टसल में है, एक लड़ाई लड़ रही है कोर्ट्स में, और ये पूरी कहानी मैं आपको बताने वाला हूं। मेरा नाम है doctor Mahipal Singh Rathore, Pathfinder channel पर आपका स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, 11 मई 2023 को Supreme Court ने एक अहम फैसले में यूनानिमसली ये फैसला दिया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, मल्टीपल जजेस की बेंच काफी रेयरली यूनानिमस फैसले सुनाती हैं, तो यहां पर यूनानिमसली यानी कि सभी जजों ने इस फेवर में फैसला दिया कि दिल्ली सरकार का ब्यूरोक्रेसी पर कंट्रोल होना चाहिए। और इस फैसले का स्वागत Aam Aadmi Party और arvind kejriwal दिल्ली के मुख्यमंत्री वो तो कर ही रहे हैं, लेकिन जो केंद्र में सरकार है, भाजपा सरकार और BJP as a party in Delhi, वो कह रही है कि इसके लॉन्ग टर्म असर ठीक नहीं होंगे। तो पूरा मामला क्या है इसको मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं। उससे पहले समुद्र मंथन टेस्ट जो कि कल यानी 13 मई को होने वाला है, इसमें जरूर हिस्सा लें। यूपीएससी के पैटर्न पर हमने जीएस और सीसैट दोनों का फुल लेंथ टेस्ट रखा है और ये टेस्ट सभी के लिए फ्री है और यहाँ पर बहुत सारे अट्रैक्टिव प्राइसेस आपके लिए रखे गए हैं। और इसका नाम समुद्र मंथन इसलिए रखा है ताकि कुछ लोगों को पता चलेगा कि वो जो पढ़ाई कर रहे हैं वो अमृत है और शायद कुछ ने पढ़ाई नहीं करी है तो उन्हें विष मिल सकता है। तो देखिए कि आपको इस समुद्र मंथन में क्या मिलता है। हिस्ट्री के सवाल मेरे द्वारा यहाँ तैयार किए गए हैं, do go and check them out and give that test. 1 जून से यूपीएससी की तैयारी करने वाले एस्पिरेंट्स के लिए देश का सबसे अफोर्डेबल और बेस्ट यूपीएससी बैच हम लेकर आ रहे हैं, Pathfinder Agnipath batch only for eight thousand rupees ही अवेलेबल रहेगा। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। यहां पर लाइव क्लासेस के साथ साथ Prelims और Mains की टेस्ट सीरीज, इंटरव्यू, Mains की गाइडेंस, सब कुछ आपको यहां पर मिलने वाला है। कंप्लीट बैच होगा only for eight thousand rupees. Delhi Bharat की पॉलिटी में एक बहुत ही महत्वपूर्ण और स्पेशल स्थान रखती है। दिल्ली ना तो पूरी तरह से राज्य का दर्जा प्राप्त है, ना ही उसे पूरी तरह से यूनियन टेरिटरी की तरह गवर्न किया जाता है। It is somewhere in between. अब यहीं पर ये जो एनसीटी ऑफ दिल्ली है, ये नेशनल कैपिटल टेरिटरी की सरकार क्या करती है, क्या इसके पावर्स हैं, इस पर मैंने 2 साल पहले भी एक वीडियो बनाया था, उसे आप देख सकते हैं। लेकिन यहां पर भी मैं आपको फिर से इसके बारे में कुछ बेसिक्स बताने वाला हूं। तो अभी जो फैसला आया है वो 5 जजेस की बेंच थी, इसके अंदर सीजेआई खुद शामिल थे और दूसरे जजेस भी थे। यूनानिमसली 5 जजेस का ये फैसला है कि ब्यूरोक्रेसी पर कंट्रोल यानी कि IAS अधिकारियों पर कंट्रोल होना चाहिए किसका, दिल्ली सरकार का। यानी कि legislative पावर्स जो हैं वो दिल्ली सरकार के यहां पर काम करेंगे, एग्जीक्यूटिव पावर्स दिल्ली सरकार के काम करेंगे। हालांकि 3 चीजों को अभी भी इनके दायरे से बाहर रखा गया है। ये 3 एरियाज पब्लिक ऑर्डर, police और लैंड, ये पहले से बाहर हैं वैसे तो फिर से रीआइटरेट किया गया है कि इन तीनों को छोड़कर दिल्ली प्रशासन में, ब्यूरोक्रेसी में पूरी तरह से कंट्रोल होना चाहिए एनसीटी की सरकार का, जिसके अंदर सरकार माना जाएगा मुख्यमंत्री और उनकी कैबिनेट को, ना कि लेफ्टिनेंट गवर्नर को।
तो इन्होंने ये दोहराया कि एंट्री 41 के अलावा हम सब कुछ दिल्ली सरकार को कंट्रोल में देना चाहते हैं। एंट्री 41 में by the way state public service और सर्विस कमीशन भी शामिल है, इसीलिए आप नोटिस करेंगे कि दिल्ली में कोई स्टेट पीसीएस अलग से नहीं होता जो ब्यूरोक्रेसी को अपॉइंट करता है, एग्जाम करवाता है, जैसे कि अन्य राज्यों के अंदर उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, इनमें अपने अपने स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन है। दिल्ली में जो दो कैडर्स होते हैं, डानिक्स एंड डानिप्स, ये क्या होते हैं? तो डानिक्स होता है दिल्ली, अंडमान निकोबार, दीव दमन, दादरा नगर हवेली, ये सारी यूनियन टेरिटरीज के लिए कॉमन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस है। वैसे ही सेम एक police सर्विस है। तो ये डानिक्स और डानिप्स की जो भर्ती है वो यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जाम से होती है, जिसकी आप लोग तैयारी कर रहे हैं। तो नोटिस कीजिएगा ये सर्विसेज भी होती हैं। तो ये क्या है, ये दिल्ली की स्टेट पीसीएस हैं, लेकिन इनको ऑर्गेनाइज कौन कर रहा है, इनको भर्ती कौन कर रहा है, वो यूपीएससी कर रही है, केंद्र सरकार कर रही है, क्योंकि ये एंट्री 41 में मेंशन्ड है और एंट्री 41 के अंदर जो बातें हैं वो डायरेक्टली केंद्र सरकार या फिर लेफ्टिनेंट गवर्नर के थ्रू मैनेज करी जाएंगी। तो legislative और एग्जीक्यूटिव पावर ओवर आईएएस और ज्वाइंट कैडर्स जो है अब वो एनसीटी की सरकार के पास रहेगा। एनसीटी यानी नेशनल कैपिटल टेरिटरी रीजन जो दिल्ली का है, जिसे हम आमतौर पर दिल्ली सरकार कहते हैं, जिसमें arvind kejriwal मुख्यमंत्री हैं, उस सरकार के पास IAS officers का ट्रांसफर, पोस्टिंग, ये वाले अधिकार रहेंगे। पहले सारा टसल यही चलता था कि इन IAS अधिकारियों को जो दिल्ली सरकार में अलग-अलग विभागों में तैनात हैं उनको ट्रांसफर करने का अधिकार लेफ्टिनेंट गवर्नर और केंद्र सरकार अपने पास लेकर रखे हुए थे, और अब ये पावर जाएगी दिल्ली सरकार के पास, ठीक है, क्योंकि ये वाली सर्विसेज जो हैं ये लोकल दिल्ली के लोगों को अफेक्ट करती हैं and these policies are for NCT region. इस क्षेत्र के डे टू डे गवर्नेंस और एडमिनिस्ट्रेशन में ये इंपॉर्टेंट है। इस जजमेंट में दो और बातों का जिक्र किया गया, एक आर्टिकल 239 ए ए और 2018 का कॉन्स्टिट्यूशन बेंच जजमेंट, ये दोनों के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए 239 ए ए ये अमेंडमेंट किया गया था हमारे संविधान में, एडिशन किया गया है बाद में, जिससे दिल्ली की सरकार अपना पावर डिराइव करती है। और 2018 के जजमेंट में ये कहा गया था कि लेफ्टिनेंट गवर्नर जो हैं वो काम करेंगे according to the aid and advice of the council of ministers. तो जैसा दूसरे राज्यों में होता है, एक नॉर्मल स्टेट में होता है कि गवर्नर को वही करना होता है जो मुख्यमंत्री और उनकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कहती है या सुझाव देती है, उसी प्रकार से दिल्ली में भी व्यवस्था चलेगी। अभी तक ऐसा नहीं होता था, एलजी के पास कई पावर्स थी जो मुख्यमंत्री के द्वारा सुझाव देने के बावजूद वो उनका इस्तेमाल कर सकते थे। तो इस वक्त दिल्ली में एलजी हैं वी के सक्सेना जी और मुख्यमंत्री हैं arvind kejriwal। एंड पिछले तीन लेफ्टिनेंट गवर्नर जो भी दिल्ली में रहे हैं सभी के साथ arvind kejriwal का टसल चलता रहा है, क्योंकि ये 2015 से लगातार यहाँ पर मुख्यमंत्री हैं, ऑलमोस्ट आठ साल होने वाले हैं इनको। इस आठ साल में तीन एलजी आ चुके हैं और तीनों के साथ इनका कभी ना कभी किसी ना किसी चीज़ को लेकर पब्लिक डिस्कोर्स में एक विवाद रहा है। तो ज़्यादातर जो विवाद है वो यही है कि सेंटर वर्सेस दिल्ली गवर्नमेंट की इस दिल्ली के ऊपर कंट्रोल केंद्र करना चाहता है वाया एलजी, और मुख्यमंत्री कहते हैं कि ज्यादा कंट्रोल होना चाहिए हमारी यानी कि जनता के द्वारा चुनी गई सरकार का। अब देखिए ये पूरा मामला काफी समय से कोर्ट में है, 2018 में भी इस पर एक जजमेंट आया था, इनफैक्ट दो अलग-अलग जजमेंट्स थे।
एक थ्री जज बेंच थी, एक बाद में कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बनाई गई थी, तो उसमें विभिन्न फैसले दिए गए थे, उसमें क्लियर कट एक आउटकम नहीं देखने को मिला था। तो जो लार्जर बेंच के पास फैसला उस समय 2018 में पहुंचा था, उसने कोई अथॉरिटेटिव इंटरप्रिटेशन नहीं दिया था 239 ए ए क्लॉज 3 का। तब भी उस जज बेंच में सीजेआई चंद्रचूड़ मौजूद थे। अभी सीजेआई हैं, तब सीजेआई नहीं थे, उस समय Deepak Mishra chief justice of India थे। तो 2018 वाली जो बेंच थी उसमें ब्रॉड पैरामीटर्स क्या कहे गए? पहला कि दिल्ली को एक पूर्ण राज्य का दर्जा तो नहीं दिया जा सकता, लेकिन एलजी की पावर्स को कर्टेल किया जाएगा। तो 2018 में भी ये बात कही गई थी कि एलजी की पावर को थोड़ा कर्टेल किया जाए, पर दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा ना दिया जाए। LG does not have independent decision making power और उनको दिल्ली सरकार के काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के द्वारा दिए गए एडवाइस पर ही काम करना होगा। इसका मतलब है जैसा एक नॉर्मल राज्य में होता है वैसा ही होगा, लेकिन हाँ एलजी के पास वो वाले पावर्स तो रहेंगे जो एंट्री 41 में अलग से मेंशन्ड हैं, तो उन पावर को छोड़ दीजिए। उसके अलावा एलजी उसी के अनुसार काम करें जैसा कि ये मुख्यमंत्री और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर कहती है। तो ये फैसला दोनों ही पक्षों को स्वीकार नहीं था, ठीक है। तो वो थ्री जज बेंच में मामला जाता है, उसके बाद फाइव जज बेंच में जाता है, और इसकी लंबी कहानी है। अब ये पूरी यूपीएससी आपसे नहीं पूछने वाला है, अगर कोई चाहता है इसको पढ़ना तो यहाँ पर पॉज करके इसको पढ़ लेना, ठीक है। वैसे न्यूज़पेपर्स में भी आपको ये सब देखने को मिल जाएगा, but to be very honest UPSC perspective से ये सारी कहानी लंबी चौड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। कहानी बस इतनी सी है कि 2015 से जब से arvind kejriwal चुनकर आए हैं, दिल्ली की सरकार बनी है इनकी Aam Aadmi Party की, तब से इनका टसल एलजी से चल रहा है और मामला पूरा यही है कि एग्जीक्यूटिव को, ब्यूरोक्रेसी को कौन कंट्रोल करेगा, वो दिल्ली को ज़्यादा रूल कर पाएगा, गवर्न कर पाएगा, करेक्ट। तो इसीलिए सरकार ने बीच में एक अमेंडमेंट बिल भी लाया था ताकि दिल्ली सरकार के पावर को कंट्रोल किया जा सके। केंद्र ये कानून लेकर आया था, उस पर मैंने वो वीडियो भी बनाया, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं, कमेंट में उसका नीचे लिंक डाल देंगे। और ये बिल कहता है कि जहां पर भी गवर्नमेंट शब्द आता है 239 ए ए में, उसका मतलब है कि एलजी। तो वो व्याख्या ये करवा रहे हैं 239 की कि जहां पर भी गवर्नमेंट शब्द का इस्तेमाल हो रहा है उसको आप एलजी मानिए, ना कि दिल्ली के मुख्यमंत्री, क्लियर। लेकिन उसको लेकर वो विवाद हो गया, स्प्लिट वर्डिक्ट आ गया। स्प्लिट वर्डिक्ट बहुत रेयरली आता है, अगेन टू टू जज टू जज बेंच के अंदर भी स्प्लिट वर्डिक्ट आना एक बहुत बड़ी बात हो जाती है। तो इसीलिए ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के पास फिर से गया था और अभी जो लेटेस्ट फैसला आया है 2023 का, ये इंपॉर्टेंट है। अब इस पूरे मामले में केंद्र सरकार का क्या कहना रहा है? केंद्र सरकार यह दलील देती है कि हम बहुत ज्यादा पावर्स दिल्ली की सरकार को नहीं दे सकते क्योंकि दिल्ली देश की राजधानी है, it is the face of the nation. यहां पर मान लो अगर कोई सरकार अपनी मनमानी से कुछ गलत भी करना चाहे कल को, तो वो पूरे देश के ऊपर इंपैक्ट डालता है। तो दिल्ली कोई नॉर्मल राज्य की तरह नहीं है कि किसी राज्य में कुछ भी चल रहा है और हम होने दें, क्योंकि दिल्ली केंद्र सरकार की भी सीट ऑफ पावर है। हमारी केंद्र सरकार दिल्ली से चलती है और कोई भी विदेश के अंदर भी भारत को देखता है तो वो सबसे पहले विदेश के राष्ट्रपति, मुख्य प्रधानमंत्री, ये सब दिल्ली आते हैं। It is the face of the nation. तो हम ऐसा नहीं होने दे सकते कि दिल्ली का पूरा कंट्रोल एक लोकल गवर्नमेंट के पास चली, चला जाए। कुछ कंट्रोल केंद्र सरकार के पास रहना जरूरी है और उसी के तहत ये ट्रांसफर ऑफ और पोस्टिंग जो IAS अधिकारियों की होती है ये हमारे पास रहनी चाहिए। लेकिन अभी Supreme Court ने ऐसा नहीं माना है। उन्होंने कहा कि नहीं, जो डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन का काम है वो उससे इंपैक्ट होता है। अगर आप IAS officers का तबादला करते हैं तो वो दिल्ली की राज्य सरकार के लिए नुकसानदायक हो सकता है, तो दिल्ली की सरकार के पास ये पावर होनी चाहिए। तो ये लेक्चर आपको कैसा लगा कमेंट में नीचे जरूर बताइएगा। और याद रखिए हमारा जो Pathfinder अग्निपथ बैच आ रहा है उसके साथ साथ जो टेस्ट सीरीज है उसको भी आप अलग से अवेल कर सकते हैं। अगर आपको पढ़ाई नहीं करनी है बैच में, केवल टेस्ट सीरीज चाहिए, तो आप हमारी जो 40 टेस्ट की टेस्ट सीरीज है वो केवल तीन हज़ार रुपये में अवेल कर सकते हैं। ये सारे टेस्ट सीरीज हमारे जितने भी आपको बैचेस दिखेंगे आपको इनकी जानकारी मिल जाएगी हमारी वेबसाइट पर। नीचे डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का एड्रेस मिलेगा W W W dot pathfinder I A S dot com. ये सारे कोर्सेज जो अभी हम मेंस की टेस्ट सीरीज भी अलग से ला रहे हैं पच्चीस सौ रुपये में, ये भी आपको इसका लिंक भी नीचे मिल जाएगा। वेबसाइट पे जाइए, वहाँ आपको डिटेल जानकारियाँ भी मिलेगी। और अब हम एक हिंदी बैच भी लॉन्च कर रहे हैं जो जुलाई से स्टार्ट होगा और ये भी केवल एट एट थाउजेंड में है, क्योंकि हमें पता है बहुत से स्टूडेंट्स केवल हिंदी माध्यम में पढ़ना चाहते हैं, तो उन्हीं की डिमांड को मद्देनजर रखते हुए हमने हिंदी बैच लॉन्च किया है। सेम फैसिलिटी जो इंग्लिश वाले इंग्लिश वाले बैच में रहेगी वो यहाँ पर हिंदी मीडियम के बैच को भी मिलने वाली है, कोई डिफरेंस नहीं है। हमारे पर्सपेक्टिव सीरीज के वीडियोस को भी देखिए और हमारे सोशल मीडिया चैनल्स को जरूर फॉलो कीजिए। Thank you so much, have a great day.